इस बीच कॉंग्रेस के पूरवध्यक्ष राहूल गांधी का ट्रक में सवारी करते हुए एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया ये वीडियो हर्याना के अंबाला का बताया गया जिसमें राहूल गांधी एक ट्रक में बैठते नजर आए और उन्होंने अपनी कार छोड़ का ट्रक सही कई किलोमीटर का सफरताय किया हरियाना के अंबाला से आए वीडियो में राहूल गांधी कॉंग्रेस नेताओं के साथ नजर आए जिसके बाद वो जाकर एक ट्रक में बैठ गए इस दोरान उनका एक सुरक्षा कर्मी भी ट्रक में उनके साथ मौझूद रहा जिसकी तस्वीरें सुप्रिया शुनेत समेत कई कॉंग्रेस नेताओं ने ट्वीट की सुप्रिया शुनेत ने तो राहूल गांधी की तारीफ करते हुए लिखा कि राहूल सरकार और आम लोगों की बीच की दूरी मिटाने के लिए एकदम सही आदमी वो अलग तरह की राजनीती करने के लिए बने हैं उधर अर्मेनिया और अजर्बाइजान के बीच 30 साल से चल रही लडाई के खत्म होने के संकेत मिले क्योंकि एर्मेनिया के प्रिधान मंत्री ने बयान दिया कि वो नग basil करबाग को अजरबैजान का हिस्सा मानने के लिए टयार है लेकिन ये बयान देते हुएं उन्होंने अजरबैजान के सामने एक शर्थ भी रख दी और दो टूक बोल दिया कि वो नगर्नो करबाख पर तभी सरेंडर करेंगे जब वहां रहने वाले अर्मेनिया के लोगों के अधिकारों की रक्षा होगी जिसका मतलब यह हुआ कि अर्मेनिया अजर्बैजान के बीट सालों पुराना जगड़ा खत्म हो सकता है और गेंद अब अजर्बैजान के पालेबे हैं क्योंकि अर्मेनिया के पिधान मंतरी ने बयान दिया कि वो नगर्नो करबाख को अजर्बैजान का हिस्सा मानने के लिए तैयार है लेकिन इसके लिए अजर्बैजान को वहां रहने वाले अर्मेनिया ए मूल के नागरिकों की सुरक्षा की गैरंटी देनी होगी अर्मेनिया और अजर्बैजान के बीच ताजा तनाव तब पैदा हुआ जब अजर्बैजान ने एलान किया कि उसने लाचिन कोरेडॉर पर चेकपॉइंट बना दिया है लाचिन कोरेडॉर नगरनो करबाख पो अर्मेनिया से लिंक करने वाला एकलोता रास्ता है इधर IPL 2023 की प्ले आफ की रेस से रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बाहर होने के बाद विराट कोली भावुक हो गए उन्होंने अपनी टीम के साथ तस्वीरे पोस्ट करते हुए साथी खिलाणियों और RCB के प्रशंसकों का शुक्री आदा किया साथी RCB के प्रशंसकों से ये वादा भी किया कि अगले साल टीम इससे कई गुना बहतर तरीके से खेलेगी और IPL का कब भी जीतेगी कोली ने अपने स्ट्वीट के जरिये टॉर्नमेंट को अच्छी तरह से खत्म न कर पाने का अफसोस भी जताया और टीम के खिलाडियों समेट टीम के कोच और दुनिया भर में मौझूद RCB के प्रशंसकों का शुक्री आदा किया असल में दो दिन पहले गुजराट टाइटन से हुए मुकाबले में मिली हार की वज़े से रॉयल चैलेंजस बैंगलोर प्लेयाउफ्स की रेस से बाहर हो गई हालनकि विराट कोली के लिए IPL 2023 काफी अच्छा रहा इस टॉर्नमेंट में उन्होंने दो शतक भी जड़े इस बीच भारत को टोक्यो ओलिंपिक्स में गोल्ड मेंडल दिलाने वाले नीरच चोपडा ने भाला फेंकने की वर्ल्ड रैंकिंग में नंबर वन पोजिशन आसिल कर ली यह पहली बार है जब इस लिस्ट में कोई भारतिय पहले नंबर पर पहुंचा है और इस लिस्ट में 1455 अंक पाते ही नीरच चोपडा जैवलिन थ्रो यानि भाला फेंक में दुनिया के सरवशेश के लाड़ी बन गए उनके बाद दूसरे नंबर पर करिबियाए देश करिनेडा के अंडरसन पीटर्स हैं जिनके 1433 पॉइंट है जहां उन्होंने 68.67 मीटर तक भाला फेंक कर इस लीग को अपने नाम कर लिया था और तब से ही पूरे शहर में हो रही राक की बारिश ने थमने का नामी नहीं लिया मेक्सिको के पुएबला से आए एक वीडियो में जुआला मुखी से निकली राक बारिश की बून्दों की तरह बरस्ती नज़र आए बताया गया कि राक की वज़े से वहां कई उड़ाने भी रद्द करनी पड़ गई जिसके बाद महां एरपोर्ट पर कई विमान खड़े नज़र आए आलाकि इससे बचने के लिए वहां की सरकार ने लोगों से मास्क लगाने और सिर ढखकर बाहर निकलने की अपील की और Bombay Stock Exchange का Sensex महज 18 अंकों की बढ़त के साथ 61,981 पर बंद हुआ जबकि निफ्टी 33 अंकों की बढ़त के साथ 18,348 पर बंद हुआ सबसे ज़्यादा तेजी अदानी ग्रूप के शेरों में रही और अदानी इंटरप्राइजिस का शेर एक ही दिन में 307 रुपए बढ़ गया ये बढ़त 13 प्रतिशत से ज़्यादा की रही अदानी ग्रूप के शेरों की वज़े से कारुबार के दौरान बाजार में तेजी दिखी लेकिन यूरप के बाजारों में आई गिरावट के बाद बाजार में आखरी घंटों में बिक्वाली शुरू हो गई बड़ी वज़े है असल में चीन की तरफ से ये दबाव बनाया गया कि ताइवान कोई अलग देश नहीं बलकि चीन का ही हिस्सा है इसलिए उसे किसी अलग देश की तरह डबलू एचो की सालाना बैठक में शामिल होने के लिए नियोता न भेजा जाए इस बीच पश्चिमी मीडिया का दावा है कि अमेरिका चीन के दोस्तों को अपना F-35 लडाको विमान नहीं बेचेगा इसके बदले अमेरिका उन देशों को F-16 या F-15 फाइटर जेट देने के लिए तैयार है क्योंकि अमेरिका का मानना है कि दक्शन फूर वेशियाई देशों के पास F-35 फाइटर जेट उड़ाने की ख्रमता नहीं है आला कि पश्चिमी मीडिया का ये दावा है कि अमेरिका ने इस क्शेतर में मौझूद चीन के दोस्तों के लिए ही ये नीती बनाई है जिसके तहित वो थाइलंड समेत दक्शन फूर वेशियाई देशों को अपना ये घातक लड़ाको विमान नहीं बेचेगा इसके बदले अमेरिका ने थाइलंड को F-16 या F-15 फाइटर जेट बेचने का प्रस्ताव दिया है यानि अमेरिका किसी भी सूरत में ये नहीं चाहता कि उसका F-35 लड़ाको विमान चीन के दोस्तों के पास पहुंच जाए क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो इस खतरनाक विमान से जुड़ी एहम जानकारियां भी उसके दुश्मन चीन तक पहुंच जाएंगी अमेरिका का F-35 लड़ाको विमान स्टेल्थ तकनीक से लेस है यानि ये किसी भी रेडार को चक्मा देने में माहिर है उदर Eurasian Times दाम की वेबसाइट ने दावा किया कि रूस यूकरेन को पश्चमी देशों से मिले घातक और महंगी मिसालों को खत्म करने के लिए लकडी के ड्रोन का इस्तमाल कर रहा है मतलब रूसी सेना लकडी के ड्रोन से यूकरेन की पौज को चक्मा दे रही है और उसकी मिसालों को बरबाद करने में जुटी है हाना कि रूस के पास जेलन्सकी की सेना पर कहर बरपाने के लिए इरान का आत्प घाती ड्रोन शाहिद 136 भी मौजूद है जिससे वो कीव समेत यूकरेन के कई शहरों को थर रा चुका है लेकिन अब पश्चिमी मीडिया का दावा है कि रूस यूकरेन की महंगी और घातक मिसालों को खत्म करने के लिए एक नया तरीखा अपना रहा है मतलब युक्रेन अपनी गातक और महंगी मिसायलों को रूस के लकड़ी वाले ड्रोन पर खर्च कर रहा है इसका पता तब चला जब 4 मई को युक्रेन की सेना ने रूस के लकड़ी के एक ड्रोन को मार गिराया इधर मुंबई में बम दमागे की धमकी देने वाले को पुलिस ने गिरफतार कर लिया आरोपी ने ट्वीट करके मुंबई को बम से उड़ाने की धमकी दी थी और लिखा कि वो जल्द ही मुंबई को उड़ाने वाला है गटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस ने आरोपी की पहचान कर उसे हिरासत मे ले लिया पुलिस ने केस दर्च कर उससे पूश्ताच शुरू कर दी उदर आर्तिक संकट से जूज रहे श्रीलंका में बिजली की खपत कम हो गई मतलब ये कि शिलंका की जनता के पास इतने पैसे नहीं बचे हैं कि वो महेंगी बिजली का इस्तमाल कर सके ज्यादा मुनाफ़ा कमाने के लिए पिछले साल शिलंका में बिजली के दावों में बड़ी बड़ोत्री की गई थी शिलंका में महेंगाई के कारण न सिर्फ बिजली बलकी दूसरे सामान और सेवाओं का इस्तमाल भी घट गया चीन के करज में डूबे शिलंका में पिछले साल जुलाई में जनता ने विद्रो कर दिया था सडकों पर हिंसा और आगजनी की गई थी क्योंकि वहां की जनता बेताहाशा बड़ती महंगाई से परिशान थी इसमीज सरकार ने एक जून से कफ सिरफ के निर्याद के लिए कड़े नियम लागू कर दिये जिसके तहित सरकारी लैब में जांच के बाद ही कफ सिरफ को विदेश भेजा जाएगा मतलब पिछले दिनों भारतिये कफ सिरफ पर उटे सवालों के बाद केंद्र सरकार ने बड़ा कदम उठाया इसे लेकर सरकार ने एक अधिसूचना जारी की जिसके मताबिक विदेश भेजे जाने से पहले कफ सिरफ की सरकारी लैब में जांच होगी और जांच में सुरक्षित पाए जाने के बाद ही कफ सिरफ को निर्याद की मंजूरी दी जाएगी असल में ड़लू एचो यानि विश्व स्वास्ते संगठन ने भारत के चार कफ सिरफ पर अलर्ड जारी किया था आरोब लगा था कि भारतिय कफ सिरफ पीने से उस्बेकिस्तान और अफ्रीकी देश ग्यामबिया में कई बच्चों की मौत हो गई उधर सुडान में सहुटराश सचिफ के प्रतिनिदी वॉलकर पर्ठेस ने संगर्ष विराम का उलंगन करने वालों को कड़ी चेतावनी दी और सीजफायर का सही तरीके से पालन हो सके इसके लिए एक निगरानी समिती भी बनाई गई इस बार दोनों के बीच सीजफायर रोकने की पूरी जिम्मेदारी निगरानी समिती की है इस बीच अमेरिका की जिस महिला पत्रकार एलिजबेट क्यारल के आरोप पर हाली में पूरू राश्पती डॉनल्ड ट्रम्प पर भारी भरकम जुर्माना लगा था उसी ने एक बार फिर ट्रम्प को कोट में गसीड दिया इलिजबेट कैरल ने अब ट्रम्प पर उन्हें बदनाम करने का आरोप लगाया और नए हर जाने की मांग कर दी और इस बार उसने कोट से हर जाने के तौर पर दुगनी रकम की अपील की अमेरिकी पत्रकार एलिजबेट कैरल के मताबिक डॉनल्ड ट्रम्प की वज़े से उनकी बतनामी हुई और उन्हें अपनी नौकरी से हथ धोना पड़ा इसी वज़े से उन्होंने अमेरिका की एक अदालत में शिकायत दर्श कराई और ट्रम्प से 10 मिलियन अमेरिकी डॉलर यानी भारती रुपेवों में करीब 82 करोड की मांग की इससे पहले एलिजबेट कैरल के ही आरोपों पर नियॉक कोट ने ट्रम्प को यौन शोशन मामले में दोशिक करार दिया था और उन्हें 41 करोड रुपे जुर्माना भरने का आदेश दिया था